हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे channel tasty cooking with Suchita में। और आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि हम लोग घर में इकट्ठी की हुई मलाई से मैक्सिमम ghee और paneer किस तरह से निकाल सकते हैं। इस तरह से ghee निकालने से जो हमारा ghee पकने के बाद आप लोग जनरली देखते होंगे कि हमारे कढ़ाई में मावा बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है, जो कि हमारा किसी काम नहीं आता है। मगर इस तरीके से ghee निकालने से देखिए, आप देख सकते हैं कि मावा जो है बिल्कुल भी नहीं आया है और जो ghee है वो मैक्सिमम हमारा निकल गया है इस तरीके से। तो अगर आप लोगों को ये मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हाँ, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। इससे मेरे चैनल के सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल जाएंगे। ये देखिए, ये एक हफ्ते की मलाई है। इसको मैंने निकाल के इसको फ्रीज़र में रख दिया था। रोज़ मलाई निकाल के मैंने फ्रीज़र में रखा ताकि मलाई है वो हमारी ख़राब नहीं हो जाए। और जब भी हमको malai se ghee बनाना हो तो बस एक घंटे पहले इसको हम लोग निकाल के रूम टेम्परेचर पे ला देंगे। अब उसके बाद एक कढ़ाई में हम लोग लगभग एक लीटर के आसपास पानी डालेंगे और पानी को हम लोग बॉयल होने तक पकाएंगे। जब पानी अच्छे से बॉयल होने लगेगा तब हम ये जो मलाई है वो थोड़ा-थोड़ा सा करके हम लोग इस पानी में डालते जाएंगे। पानी यहाँ पे सावधानी पूर्वक इसको में डालना पड़ेगा, नहीं तो जो पानी है वो हमारा उछल के बाहर भी आ सकता है। और जब मलाई इससे पूरी निकल जाए तो वही गर्म पानी डाल के हम लोग इसको वापस कढ़ाई में डाल देंगे, ताकि बर्तन में भी जो मलाई होगी वो भी हमारी गर्म पानी डालने से मेल्ट हो जाएगी और उसको हम लोग वापस कढ़ाई में डाल देंगे और इसको बॉयल होने तक पकाएंगे। और हाँ, ध्यान रखिएगा कि इसको बीच-बीच में चलाते रहिएगा ताकि जो मलाई है वो अच्छे से पानी में घुल जाए। और जब मलाई और पानी हमारा बिल्कुल एक सा हो जाएगा तब हम लोग गैस की फ्लेम को धीमा कर लेंगे और इसमें हम लोग डालेंगे विनेगर। इसमें लगभग दो बड़े चम्मच हम लोग विनेगर का इस्तेमाल करेंगे ताकि इसमें से हमारा जो paneer है वो अलग हो जाए। ये देखिए, अब आपको इसमें paneer के क्रिस्टल्स दिख रहे होंगे कि paneer हमारा इसमें से अलग हो चुका है। अब बस इसको थोड़ा सा हम लोग ठंडा करके हम लोग इसको छान लेंगे। अब ये ghee है थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। अब एक बर्तन में एक छन्नी रख के उस पर हम लोग एक कपड़ा रख लेंगे। अगर आप कपड़ा नहीं रखना चाहते तो आप लोग डायरेक्ट भी इसको छान सकते हैं। इस तरह से इसको हम लोग एक एक चम्मच इसमें डालेंगे और इसको बस हल्का सा प्रेस करते हुए हम लोग इसमें से जो ghee है वो हम लोग निकाल लेंगे।
इस तरह से छानने से क्या होगा, जो घी है वो आपका बर्तन में नीचे आ जाएगा और जो पनीर है वो हमारा ऊपर रह जाएगा। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। पनीर देखिए छन्नी में है और ये नीचे ये जो घी है वो हमारा बर्तन में आ गया है। अब जो ये पनीर है उसको हम लोग एक अलग बर्तन में इकट्ठा कर लेते हैं और जो हम लोग ने घी निकाला है उसको भी एक बड़े बर्तन में हम लोग डाल देते हैं। और जो बाकी का घी और पनीर है उसको भी हम लोग इसी तरह से अलग कर लेंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, एक बड़े बर्तन में जितना भी पनीर है उसमें लगभग हम लोग एक गिलास और पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो पनीर है उसमें हमारा जो भी घी होगा वो हमारा निकल जाएगा। अब इस तरह से हम लोग एक छन्नी की हेल्प से हम लोग जिस तरह से हम लोग ने घी को अलग किया था उसी सेम प्रोसेस से अब हम लोग इसको भी अलग कर लेंगे। अब इस तरह से इसको प्रेस करते जाएंगे तो जितना भी इसमें घी होगा वो हमारा बर्तन में आप देख रहे हैं वो आता जा रहा है। अब इसको हम लोग एक कपड़े में पनीर को रख देंगे। बाकी भी घी हम लोग इस तरह से प्रेस करके अलग कर लेते हैं। अब इसको भी जो कपड़ा है उसमें हम लोग ये पनीर को डाल देते हैं। जो घी है जो बर्तन में हम लोग ने इकट्ठा किया है उसी में हम हम लोग इसको डाल देते हैं। और जो पनीर है अब उसको कपड़े से लेके अब हम लोग उसको हल्का सा प्रेस करके जितना भी उसमें एक्स्ट्रा पानी है वो हम लोग निकाल देते हैं, क्योंकि जो पानी है उसमें भी हमारा कुछ पार्ट घी हो सकता है। तो ये आप देख सकते हैं कि जो पानी है उसमें थोड़ा सा घी दिख रहा है, इसको भी अब हम लोग बर्तन में डाल देते हैं। अब देखिए इस प्रोसेस से जितना भी हमारा मैक्सिमम घी है वो हमारा निकल के अलग आ गया है। और जब ये घी ठंडा हो जाए तो बस इसको आठ से दस घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए हम लोग रख देते हैं। और जो पनीर है, अब देखिए पनीर को आप जानते ही हैं कैसे बनाना होता है। इसके ऊपर एक भारी चीज़ रख के जितना भी पनीर में एक्स्ट्रा पानी होगा वो इससे निकल जाएगा और जो पनीर है वो आपस में बंध जाएगा। ये देखिए इस तरह से जितना भी पानी है उसमें अब निकल गया है एक्स्ट्रा। अब हम लोग खोल के देखते हैं। ये देखिए पनीर कितने अच्छे से हमारा सेट हो चुका है। अब देखिए घी भी हमारा निकल गया मलाई से और ये देखिए इतना अच्छी क्वांटिटी में हम लोग को पनीर भी मिल गया। मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना हमारा मोटा पनीर इकट्ठा हुआ है। ये देखिए इस तरह से इतना पनीर इकट्ठा हो गया है। अब इसको आप लोग पनीर के पराठे बना सकते हैं, कोई भी आप इसकी सब्ज़ी बना सकते हैं, आप इसका कोच भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये मैं देखिए आपको कट करके दिखा रही हूँ। ये हमारा पनीर है वो भी हमारा बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही अच्छा बन के तैयार हुआ है। जनरली नहीं तो इसमें पनीर में क्या आपके क्रम्बल्स बन जाते हैं। देखिए क्रम्बल्स नहीं, पनीर एक प्रॉपर तरीके से हमारा बंधा हुआ है। तो ये देखिए पनीर हमारा बन के तैयार हो गया है। अब आठ से दस घंटे के बाद घी को हम लोग फ्रिज से निकाल लेंगे। तो आप देखेंगे कि ऊपर की जो तह है वो हमारी जम चुकी है। अब हम लोग क्या करेंगे, एक चाकू की हेल्प से इसके हम लोग चार पार्ट करेंगे। इस तरह से हम लोग ने इसको चार पार्ट किए। अब एक छन्नी लेके हम लोग इसको निकाल लेंगे घी को। देखिए अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि इस तरीके से करने से घी हमारा कितना मोटा जम के तैयार हुआ है। अब इसको हम लोग सबको एक कढ़ाई में डाल लेंगे। उसके बाद हम लोग एक छन्नी की हेल्प से, जो हमारी चाय छन्नी होती है उसकी हेल्प से हम लोग जो पानी है उसमें जितना भी घी होगा वो हम लोग इससे निकाल लेंगे और इसको भी हम लोग वापस कढ़ाई में डाल देंगे। और दो तीन बार हम लोग सेम यही प्रोसेस करेंगे तो पानी में जितना भी घी होगा वो हमारा निकल जाएगा। अब ये देखिए पानी में अब हमारा बिल्कुल भी घी नहीं हुआ, चाहे तो आप इसको छू के देख सकते हैं और बिल्कुल भी हमारा इसमें घी नहीं है। अब चाहे तो इस पानी से आप लोग आटा भी गूँथ सकते हैं। आटा इस पानी से गूँथने से जो आटा है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रोटियां इसकी बनके तैयार होगी। अब जो घी है निकाला हम लोग ने कढ़ाई में, उसको हम लोग अब पकने के लिए चढ़ा देते हैं। यहाँ पे हम लोग गैस की फ्लेम को तेज़ ही रखेंगे। देखिए जो हमारा घी जमा हुआ था वो बिल्कुल हमारा मेल्ट हो गया है और घी हमारा पकना शुरू हो गया है। अब आपको कैसे पता चलेगा कि घी को हमको कब तक पकाना है? तब आप देखेंगे कि जो हमारा घी है उसका कलर हमारा चेंज हो गया है, हल्का सा ये डार्क ब्राउन कलर का हो गया है। तो बस मतलब घी हमारा बनके तैयार हो गया है। अब इसको हम लोग बंद कर देते हैं और जब घी हल्का सा ठंडा हो जाए तब हम लोग इसको छान लेंगे। आप लोग देख सकते हैं कि जो मेरा घी बना है उसमें कितना कम क्वांटिटी में मावा इकट्ठा हुआ है। बस इसको हम लोग घी को छन्नी की हेल्प से छान लेते हैं और इसको हम लोग एक बड़े कांच के बर्तन में इकट्ठा कर देते हैं। इस तरह से देखिए अब मैं इसमें घी डाल रही हूँ। ये हमारा लगभग एक लीटर का कांच का बर्तन है, उसमें मैं ये घी को डाल देती हूँ। इस तरह से हम थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में घी को छानते जाएंगे और उस बर्तन में इकट्ठा करते जाएंगे। ये आप देख सकते हैं कि ये कितनी कम क्वांटिटी में जो नीचे का वेस्ट है, कितनी कम क्वांटिटी में हमारा निकला है। और ये भी हमारा वेस्ट नहीं है, अभी हम इसका भी इस्तेमाल करेंगे। मैं आपको बताऊंगी कि उसका इस्तेमाल हम लोग किस तरह से कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले जो हमारा घी निकला है उसको हम लोग बर्तन में डाल देते हैं, तभी हमको पता चलेगा कि हमारा कितनी क्वांटिटी में घी इकट्ठा हुआ। देखिए ये बर्तन पूरा हमारा एक लीटर का भर चुका है, उसके बाद भी हमारा थोड़ा सा अमाउंट में घी बचा हुआ है। तो अब देखिए जो मावा निकला था, मैंने आपको बत-, बोला था ना कि मैं बताऊंगी कि इसका हम लोग इस्तेमाल किस तरह से करेंगे। तो वापस इसको छन्नी में डाल के हम लोग उसमें लगभग एक कटोरी पानी डाल के इसको हम लोग बॉईल कर लेंगे। और जब पानी हमारा बॉईल हो जाएगा तब हम लोग इसको बंद करके इसको भी हम लोग उसी तरह से छान लेंगे। ये देखिए इस तरह से हम लोग एक छोटी कटोरी में इसको छान लेते हैं। अब मैं आपको लोग को दिखाऊंगी कि हमारा जो वेस्ट मावा है वो सिर्फ एक चम्मच हमारा इसमें जो मावा है वो वेस्ट हुआ है। अब आप लोग देख सकते हैं कि इसमें कितनी कम क्वांटिटी में वेस्ट मटेरियल हमारा निकला है। ये देखिए कितना कम क्वांटिटी है ना ये। बाकी आप कोई भी प्रोसेस करेंगे तो आपका इतना कम वेस्ट मटेरियल किसी भी घी बनाने की मेथड में नहीं निकलेगा। तो बस जो हम लोगों ने ये घी अलग से कटोरी में लिया हुआ है इसको भी हम लोग जमने के लिए रख देते हैं। ये देखिए ये घी अब हमारा जम चुका है। अब इसको भी हम लोग बस छान लेंगे तो हमारा पानी में जितना भी घी होगा वो हमारा निकल के आ जाएगा। ये देखिए जितना घी हमारा अभी भी इसमें निकल गया है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इस घी का चाहे तो आप दाल में डाल सकते हैं या इस घी को आप फिर से पका सकते हैं। तो हम लोग इस घी का इस्तेमाल करेंगे दाल को फ्राई करने में। तो ये देखिए इतनी अमाउंट में लगभग एक चम्मच हमारा घी निकल गया है। अब तो आप लोगों ने देखा कि हम लोगों ने एक हफ्ते की मलाई से कितना सारा paneer निकाला और कितने ज़्यादा अमाउंट में हम लोग ने इससे घी निकाला है। तो I am sure कि इतनी मैक्सिमम अमाउंट में घी आप लोगों ने कभी भी घर की मलाई से नहीं निकाला होगा। तो इस वीडियो को आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा।